मोकामा और गोपालगंज दोनों सीट भारी मतों से चुनाव जीतने। तो बिहार की जनता वहां मोकामा में इंतजार कर रही है। नीतीश कुमार और Lalan Singh जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो आए तो किसने फंसाया? जो जेल में विधायक हैं। गोपालगंज भी बहुत आसानी से हम चुनाव जीतेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। बिहार विधानसभा के दो सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी, हम उनसे बात करेंगे। दो सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, गोपालगंज और मोकामा। आप लगातार दोनों क्षेत्रों में जा रहे हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं, क्या कुछ रिस्पांस मिल रहा है?
देखिए, दोनों सीटों पर नीतीश कुमार जी से त्रस्त होकर जो नीति सिद्धांत, बिहार के विचारधारा सबको समाप्त किया नीतीश कुमार। आम लोग में है कि अब नीतीश कुमार पे भरोसा नहीं किया सकता। और राष्ट्रीय जनता दल का जो पुराना इतिहास है उससे लोग डरे हुए हैं कि जंगल राज स्थापित नहीं हो, क्योंकि पिछले डेढ़ दो महीने में तो पूरा स्वरूप बदल गया बिहार। तो बिहार की जनता ना मोकामा में वोट करेगी महागठबंधन को और ना ही गोपालगंज में, दोनों जगह पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार चुनाव जीतेंगे।
अगर हम मोकामा विधानसभा सीट की बात करें तो मोकामा में आप लोग 27 सालों के बाद चुनाव लड़ रहे हैं और यह कहा जा रहा है कि जो लड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा टक्कर देने वाली है।
एकदम हम लोग दोनों सीट चुनाव जीतेंगे। मोकामा और गोपालगंज दोनों सीट भारी मतों से चुनाव जीतने जा रहा है।
अब मोकामा में लगातार JDU के भी नेता चुनाव प्रचार कर रहे हैं, बिहार सरकार के तमाम मंत्री भी जा रहे हैं और कह रहे हैं कि यहाँ कीचड़ ही नहीं है तो कमल कहाँ खिलेगा।
देखिए, वहाँ तो जाना ही चाहिए। जनता दल यूनाइटेड से पूछने वाली है वहाँ की जनता कि किसने फंसाया, जो जेल में विधायक हैं उसको किसने फंसाया। नीतीश कुमार जी जाना चाहिए, प्रचार करना चाहिए। वहाँ के सांसद रहे हैं, बिहार में लंबे समय से मुख्यमंत्री हैं, तो बिहार की जनता वहाँ मोकामा में इंतजार कर रही है कि नीतीश कुमार और Lalan Singh जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो आए तो हिसाब तो दे, क्या किया है मोकामा के लिए, कौन कौन काम किया है। जनता को सिर्फ ठगने का काम नीतीश कुमार जी ने किया है।
गोपालगंज की अगर हम बात करें तो सत्ता पक्ष के तमाम नेताओं के द्वारा यह कहा जा रहा है कि आप लोगों को जिताने के लिए ही ओवैसी ने वहां पर उम्मीदवार उतारे हैं।
देखिए, बिहार में भारतीय जनता पार्टी अपने वोट और अपने लोगों के साथ खड़ी है। हम सिर्फ एक जाति धर्म पर राजनीति नहीं करते, हम सभी धर्म और सभी लोगों के बीच में हैं। राष्ट्रीय जनता दल सिर्फ माई समीकरण से किसी सीट को राजनीति से बिहार में नहीं जीत सकती है। ये बड़ा स्पष्ट है। बिहार की जनता बताएगी कि गोपालगंज भी बहुत आसानी से हम चुनाव जीतेंगे और लगातार हम जीतते भी आ रहे हैं और जो अधूरे सपने रह गए हैं उसको भी हम ही लोग पूरा करेंगे।
तो चलिए, जो अधूरे सपने रह गए हैं उसे भी भारतीय जनता पार्टी ही पूरा करेगी और मोकामा के लोग मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh का इंतजार कर रहे हैं कि आपने मोकामा के लिए क्या कुछ किया है। अब देखना होगा कि जब तीन तारीख को मतदान होते हैं और छः को रिजल्ट आता है तो बिहार विधानसभा में कौन से दल के नेता चुन के जाते हैं। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।